और ये हमारा किसको रिप्रेजेंट कर देगा, ए जेड को। तो Vector ए किन कंपोनेंट में टूटा, Vector ए एक तो गया A X I cap direction में और दूसरा कहाँ गया, ए वाई जे डायरेक्शन में। क्लियर। अगर हम देखें तो इसका ये रिजल्टेंट होगा ए, हमें ए वाई देखना है कितना होगा, तो हम जानते हैं साइन थीटा लगा देंगे, एक जगह हम लगा देंगे कॉस थीटा। ठीक है साहब, हम जानते हैं sine theta is equal to कितना होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ए वाई is होता है। अब हमें बेस तो पता है और परपेंडिकुलर उसका हाइपो पता है, उसके हमें पता करने की अब जरूरत नहीं है। तो हम जानते हैं cos alpha is equal to कितना हो जाएगा, कॉस थीटा is equal to कितना होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो बेस यहाँ से कितना होगा, एक्स एक्सिस से ए एक्स होगा ना, एक्स एक्सिस से हमारा बेस कितना होगा ए एक्स, वाई एक्सिस से हमारा कितना होगा ए वाई, और इससे कितना होगा हमारा ए जेड। तो साहब हो गया A X cos theta.
Hello students, तो कैसे हैं आप लोग? बढ़िया एकदम। तो आइए आज स्टार्ट करते हैं हम मोशन इन अ प्लेन का लेक्चर नंबर वन। और इसके अंदर हम देखेंगे Vector क्या होते हैं और उसके टाइप्स देखेंगे, फिर उसकी प्रॉपर्टीज़ देखेंगे, ठीक है। तो उसके बाद हम उसके कुछ न्यूमेरिकल देख लेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहली चीज़ हम स्टार्ट करते हैं Vector से, ठीक है। तो Vector क्या चीज़ होती है, Vector किसको बोलते हैं? जिसके अंदर मैग्नीट्यूड हो और डायरेक्शन हो। क्या हो? मैग्नीट्यूड विद डायरेक्शन हो, यानी कि जब वो ऑब्जेक्ट हो, यानी कि उसकी जब वो, वो मूवमेंट के अंदर आए तो उसका क्या होगा, कुछ डायरेक्शन होगा और उसका कुछ मैग्नीट्यूड होगा। तो इसको हम क्या बोलते हैं, Vector बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, Vector. यानी कि Vector क्या चीज़ है, both magnitude and direction, both magnitude and direction भैया, ठीक। यह आपका क्या कहलाता है, यह आपका कहलाता है Vector, ठीक है। यानी कि जिसके अंदर खुद का मैग्नीट्यूड हो और डायरेक्शन हो, ठीक, उसको हम क्या बोलते हैं, Vector क्वांटिटी बोलते हैं। इसके जस्ट अपोजिट क्या होती है हमारी, जस्ट अपोजिट होती है इसकी स्केलर क्वांटिटी। क्या होती है, स्केलर क्वांटिटी। अब स्केलर क्वांटिटी क्या चीज़ है भाई, देखो जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, मैग्नीट्यूड, यानी कि ओनली मैग्नीट्यूड, तो उसको हम क्या बोलते हैं, स्केलर क्वांटिटी। जैसे स्केलर क्वांटिटी आपकी क्या होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है आपकी टाइम है, ठीक है, टाइम हो गया, डिस्टेंस हो गया, क्या हो गया, डिस्टेंस हो गया, करंट हो गया, ये सब क्या है हमारी स्केलर क्वांटिटी, यानी कि पोटेंशियल हो गया, ठीक है, यानी कि पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ले लो उसको, क्या, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ये सब क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। और भी होती है स्केलर क्वांटिटी, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पर बात करते हैं मैग्नीट्यूड वाली डायरेक्शन, यानी कि Vector क्वांटिटी की। तो Vector के अंदर क्या होता है, मैग्नीट्यूड भी होगा और डायरेक्शन होगा। कहने का मतलब है कि जब वो चले, ठीक है, तो उसकी कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू हो जो उसका मैग्नीट्यूड होगा, जैसे किसी की three four five six seven eight nine जो भी हो, ठीक है, ये सब क्या होती है, मैग्नीट्यूड होता है। अब दूसरी चीज़ डायरेक्शन हो, ठीक है, यानी कि मोशन इन अ प्लेन की बात कर रहे हैं तो एक्स वाई प्लेन होगा, एक्स वाई प्लेन हो या एक्स वाई जेड प्लेन हो। तो इसके अंदर क्या होगा कि देखिए जब उसकी हम पोजीशन देखेंगे पार्टिकल की, ठीक है, तो उसका कुछ एक डायरेक्शन हो, किस डायरेक्शन में वो जा रहा है, ठीक है। जैसे सपोज करो आपने ये एक एक्स वाई प्लेन बनाया, क्या बनाया, एक्स वाई प्लेन। अब इस एक्स वाई प्लेन के अंदर कोई पार्टिकल है, सपोज कर लो कोई बी है, हनी बी हो सकती है, कोई भी बी है, ये यहाँ पर उड़ रही है, ठीक, और एक ऑब्जर्वर आपका यहाँ खड़ा हुआ है। जब ये इसको देख रहा है तो वो देखेगा ये कुछ ऊंचाई पर भी है, और जब इसको रेक्टिलिनियर में देखेगा तो देखेगा कि यहाँ से भी इसकी कुछ डिस्टेंस आ रही है, ठीक है, एक्स वाई प्लेन क्लियर हो गया इतना। तो अब हम क्या करेंगे, इस मक्खी की यानी कि इसकी जो पोजीशन देखा है हमने, यहाँ पर पार्टिकल हमारा पी रख दिया। अब पी कहाँ पर है, एक्स वाई प्लेन के अंदर बात करेंगे तो इसकी दो डायरेक्शन होंगी। अगर एक्स वाई जेड प्लेन के अंदर बात करेंगे तो इसकी कितनी डायरेक्शन होंगी, तीन डायरेक्शन होंगी। हमें यहाँ पर टू डायरेक्शन के अंदर देख के चलना है, ठीक। तो देखिए अब हमने क्या देखा, ये पी पॉइंट पर, तो इसका कुछ एक्स एक्सिस से डिस्टेंस होगा, ठीक, ये हमारा एक्स एक्सिस से होगा, और ये कुछ इसका वाई एक्सिस से डिस्टेंस होगा, ये हमने वाई ले लिया, ये हमारा एक्स हो जाएगा, ठीक। यानी कि ऑब्जेक्ट की दो पोजीशन हो, लेकिन देखिए जब ऑब्जर्वर देखेगा इसको तो ऑब्जर्वर कहाँ देखेगा, जब कोई ऑब्जर्वर इसको नोट करेगा तो किस डायरेक्शन में नोट करेगा ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर नोट करेगा कि मक्खी जो है आपकी वो इस डायरेक्शन में है, ठीक, तो इसकी कोई एक पर्टिकुलर डायरेक्शन है, ठीक है। अब इसके अंदर क्वांटिटियाँ कौन सी होती हैं, देखिए वेक्टर क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो हम एग्जाम्पल लेते हैं इनका, एग्जाम्पल बात करें, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपकी हो जाती है डिस्प्लेसमेंट। क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट हमारी कैसी है, क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक। उसके बाद में आपकी आती है वेलोसिटी, क्या आता है, वेलोसिटी है। फिर आपका क्या है, एक्सेलरेशन है, क्या है, एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन दो तरीके का होता है, एक तो ड्यू टू ग्रेविटी होता है जो हमेशा डाउनवर्ड लगता है, ठीक। यानी कि सपोज कीजिए कि इस अर्थ सरफेस के ऊपर ये कोई बॉल रखी हुई है, क्या रखी हुई है, ये बॉल रखी हुई है, तो ड्यू टू एक्सेलरेशन यानी कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, इसकी डायरेक्शन कहाँ होगी, इसका वेट कहाँ लगता है, कोई भी ऑब्जेक्ट है, हम खड़े हुए हैं तो इसका वेट कहाँ होगा, वेट इसका नीचे की तरफ होगा। यानी कि जब हम इसको किसी ऑब्जेक्ट को इस तरह से फेंकें तो ये कहाँ आ रहा है, नीचे आ रहा है, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में आता है नीचे, तो इसको क्या बोलते हैं हम, वेक्टर क्वांटिटी बोलते हैं। यानी कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी हमेशा कहाँ लगती है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की जो वैल्यू होगी हमेशा कहाँ लगेगी, डाउन टू अर्थ लगेगी, यानी कि सेंटर की तरफ लगती है, यानी कि डाउनवर्ड जाता है, कहाँ, डाउनवर्ड, ठीक। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कहाँ होता है, डाउनवर्ड लगता है, यानी कि इसको हम क्या लिखेंगे, अगर जी को लिखना पड़े तो हम किसको किसमें लिखेंगे, जी जे कैप माइनस, यानी कि माइनस साइन क्या इंडिकेट कर रहा है कि बिलो द वाई एक्सिस है जी, कहाँ पर है, वाई एक्सिस पर है, कहाँ पर है, डाउनवर्ड है, ठीक। क्लियर हो गया इतना। तो ये क्या है हमारी, ये एक हमारी वेक्टर क्वांटिटी है। तो वेट हमारा क्या होता है, अब अगर हम देखें तो वेट का फॉर्मूला होता है हमारा Weight W equal to M G. Weight है हमारा क्या हो जाता है, वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक। मास हमारी क्या होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है। तो यहाँ पर हम इसको लिख दें, मास भी हमारी कैसी क्वांटिटी है, मास हमारी स्केलर क्वांटिटी है। वेट हमारा कैसा है, स्केलर क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी है। क्या है, वेक्टर क्वांटिटी, क्योंकि वेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी के। और जब कोई चीज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है तो मास क्या होती है, मास तो सिर्फ हमारा एक क्वांटिटी है, ठीक। तो वेट किस पर डिपेंड करेगा, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे, ठीक है। मास पर भी डिपेंड करेगा, ऐसी बात नहीं है, मास पर भी डिपेंड करेगा। यहाँ पर मैं सिर्फ डायरेक्शन समझा रहा हूँ, जहाँ पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की डायरेक्शन होगी वहीं पर ही क्या होगा, वेट की डायरेक्शन होगी, ठीक है। डायरेक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है, ठीक है साहब। अब उसके बाद में आती है आपकी वेलोसिटी। तो वेलोसिटी क्या होती है, the rate change of displacement, यानी कि डिस्प्लेसमेंट के अंदर जब चेंजिंग होगा तो वो क्या कहलाएगी, हमारी वेलोसिटी कहलाएगी। क्लियर हो गया इतना। अब एक्सेलरेशन क्या होता है, यानी कि रेट चेंज ऑफ वेलोसिटी, तो वो क्या होता है हमारा एक्सेलरेशन कहलाता है, ठीक। इसी तरीके से आपका क्या हो गया, फोर्स। फोर्स क्या होता है आपकी वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक। और फोर्स का अगर हम फॉर्मूला देखें तो एफ इजकल टू कितना होता है, एम ए। एक्सेलरेशन क्या होता है, एक्सेलरेशन जो है कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है। एक्सेलरेशन वेक्टर क्वांटिटी है, मास हमारी स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। यानी कि अगर हम यहाँ पर देखें, अगर किसी स्केलर क्वांटिटी में, स्केलर उसकी वेक्टर क्वांटिटी में अगर हम किसी नंबर का मल्टीप्लिकेशन कर दें, ठीक है, किसी नंबर का मल्टीप्लिकेशन कर दें तो क्या होता है, वेक्टर का मैग्नीट्यूड बढ़ जाता है, डायरेक्शन के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। यानी कि अगर हम किसी का मल्टीप्लिकेशन कर दें किसी उसके वेक्टर क्वांटिटी के साथ में तो उसका क्या होगा, मैग्नीट्यूड बढ़ जाएगा, ठीक है, लेकिन डायरेक्शन उसकी वही रहेगी। यानी कि एक्सेलरेशन की जो डायरेक्शन होगी वही फोर्स की डायरेक्शन होगी। क्लियर हो गया, ठीक है साहब। अब बात करते हैं, जरा थोड़ा सा आगे चल जाएं, थोड़ा सा ट्वेल्थ में आते हैं। तो अगर हम देखें इलेक्ट्रिक फील्ड, क्या इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, ठीक, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या है, ठीक है, ई इजकल टू कितना होता है, एफ अपॉन क्यू नॉट, ठीक है। यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की बात कर रहे थे हम, तो ई इजकल टू कितना होता है, एफ अपॉन क्यू। तो क्यू हमारा क्या है, चार्ज है। चार्ज क्या होता है, चार्ज हमारी स्केलर क्वांटिटी है। क्या है, चार्ज स्केलर क्वांटिटी है। अब यहां से एक चीज देखिए, यानी कि जो फोर्स की डायरेक्शन होगी, जो फोर्स की डायरेक्शन होगी वही किसकी डायरेक्शन होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी। अच्छा, ये सब बनता कहाँ से, चार्ज के ऊपर से बनता है, ठीक है। जैसे अगर हम एक पॉजिटिव चार्ज लें, ठीक है, तो इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ जा रही होंगी, आउटवर्ड जाएंगी। कहाँ जाती हैं, आउटवर्ड जाती हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड। और अगर हम यहाँ पर कोई नेगेटिव चार्ज रख दें तो इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, इनवर्ड आती है। कहाँ पर आती है, इनवर्ड, ठीक साहब। अगर हम इस इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के ऊपर एक टेंजेंशियल लाइन ड्रॉ कर दें, एक स्पर्श रेखा यानी कि टेंजेंशियल लाइन ड्रॉ जैसी इसके ऊपर हम करते हैं, तो हमको क्या पता चलता है कि इसकी कुछ डायरेक्शन हमको मिल जाती है। क्या डायरेक्शन, यानी कि ये, ये हमने एक इस पर, इस पे क्या करा, एक टेंजेंशियल लाइन ड्रॉ करी। तो यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जनरेट हो रही है। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जनरेट होने से क्या होता है, फोर्स की डायरेक्शन मिल जाती है आपको, फोर्स की डायरेक्शन, ठीक है। यानी कि जो फोर्स की डायरेक्शन होगी वही इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी। Due to positive charge outward होती है, due to negative charge inward होती है। क्लियर हो गया, ठीक। यानी कि हमको ये समझ में आ गया हमारी वेक्टर क्वांटिटियां क्या हैं। और यहां से एक चीज देखें, अगर हम किसी वेक्टर क्वांटिटी में, किसी वेक्टर क्वांटिटी में क्या करें, किसी नंबर का डिवाइडेशन कर देते हैं, तो वहां पर क्या होगा, मैग्नीट्यूड कम हो जाएगा उसका, मैग्नीट्यूड कम हो जाएगा, ठीक है, और उसकी डायरेक्शन के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इतना समझ में आ गया, ठीक। अब बात करते हैं हम Types Of Vector की। किसकी? Types Of Vector की साहब, ठीक है साहब। तो यहां पर एक चीज मैं आपको समझा दूं, हम एक ग्राफ बना के चल रहे हैं, ठीक है, एक ग्राफ बना लेते हैं पहले। ये हमने कोई एक ग्राफ ड्रॉ कर लिया, ठीक साहब, ग्राफ हमने ड्रॉ कर लिया। अब इस ग्राफ के ऊपर हमको क्या देखना है, इस ग्राफ से ऊपर हम समझेंगे। देखिए Types Of Vector हमारे हैं क्या, ये तो इसको अभी बना हुआ छोड़ दो। सबसे पहली चीज हमें दिमाग में रखना है Positive Vector. क्या रखना है? Positive Vector. अरे भैया ये Positive Vector वेक्टर हटाओ पहले, यहां पर एक चीज समझ लो, वेक्टर है क्या, ठीक है साहब, वेक्टर क्या है? तो वेक्टर जो होता है हम उसको एरो से रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि किसी नंबर के ऊपर अगर हम एरो लगा दें तो ये हमारा क्या हो गया, वेक्टर हो गया। अब इसका मैग्नीट्यूड क्या होता है, मैग्नीट्यूड को हम मॉडल लगा के करते हैं, ठीक है। और एक होती है हमारी डायरेक्शन, तो हम क्या करते हैं, कैप से उसकी डायरेक्शन दिखा देते हैं, ठीक है, जिसको हम यूनिट वेक्टर भी बोलते हैं। क्लियर हो गया। अब देखिए अगर किसी वेक्टर की जो लेंथ है, ठीक है, लेंथ क्या होता है, यानी कि length of vector, length of vector, ठीक है, क्या होता है, is known as magnitude, is known as magnitude. यानी कि किसी वेक्टर की जो लेंथ है वो उसको क्या रिप्रेजेंट करता है, लेंथ ऑफ वेक्टर होता है क्या, मैग्नीट्यूड, ठीक है। अगर हमने वेक्टर को यहां से लिया ओ और ए, इस पॉइंट तक दिखा दिया, तो ये ओ ए क्या है, O A is equal to है आपका मैग्नीट्यूड, क्या है, मैग्नीट्यूड, ठीक। और ये क्या होती है, आपकी लेंथ होती है, ठीक है। क्लियर हो गया, ये मैं भूल गया था, क्लियर, चलो ठीक। अब जरा हम चलते हैं Types Of Vector पे। तो सबसे पहली चीज हम Positive Vector समझेंगे, ठीक है, और Positive Vector के बाद में हम क्या समझेंगे, इसका अपोजिट Negative Vector समझेंगे। क्या, Negative Vector भी समझना है, ठीक। फिर उसके बाद में हम समझेंगे parllel Vector. क्या समझेंगे, parllel Vector. फिर हम समझेंगे इसका Anti parallel Vector. क्या, Anti parallel vector, ठीक। ये हमारे चार टाइप्स के यहाँ पर ये वेक्टर हो गए। अब इसके बाद में है, अगर हम डाल दें तो हम, अब हम समझेंगे जीरो वेक्टर। जीरो वेक्टर, इसको हम क्या बोलते हैं, नल वेक्टर भी बोलते हैं। क्या, नल वेक्टर, ठीक साहब, यानी कि जीरो वेक्टर हो गया, नल वेक्टर हो गया। क्लियर। यहां पर हमको ये समझना जरूरी है। देखिए जीरो हम अभी बाद में समझाएंगे, जीरो वेक्टर हो गया, नल वेक्टर हो गया, एंटी पैरेलल हो गया, पैरेलल हो गया। अब समझते हैं हम पांच छठा इसको यहाँ पर ले आते हैं, Co initial Vector, यानी कि को वाले वेक्टर समझने हैं। क्या, को वेक्टर भी आपको समझने हैं। एक होता है Co initial Vector, ठीक, फिर होता है आपका Co terminous Vector, क्या, Co terminous Vector, ठीक है। उसके बाद में आपका आता है Co planar Vector, क्या, Co planar Vector. Co terminus हो गया, को इनिशियल हो गया, को प्लानर हो गया, जीरो वेक्टर हो गया, ठीक है साहब, आठ वेक्टर हो गए, नल वेक्टर हो गया हमारा। एक होता है हमारा, अ, क्या नाम उसका, parallel, anti parallel, negative, positive vector, co initial vector, co terminus vector. अब देखते हैं यूनिट वेक्टर इसके बाद में, क्या, यूनिट वेक्टर, ठीक। और एक होता है हमारा ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर, क्या बात वही है, ऑर्थोगोनल वेक्टर, ऑर्थोगोनल वेक्टर, ठीक साहब। पाँच छः सात आठ नौ और ये दस। Fixed Vector होता है और नॉन फिक्स्ड भी वेक्टर होता है, एक पोलर वेक्टर भी होता है, ठीक है। तो उसको भी डाल देते हैं हम यहाँ पर ग्यारह। एक होता है हमारा Fixed Vector, क्या, Fixed Vector, और एक होता है हमारा नॉन फिक्स्ड वेक्टर, यानी कि लोकलाइज्ड हो गया, नॉन लोकलाइज्ड ले लो उसको, non localised vector, non localised vector. और इस Fixed Vector को हम बोलते हैं free Vector, क्या बोलते हैं, free Vector. और एक होता है हमारा पोलर वेक्टर, क्या, पोलर वेक्टर। यहाँ पर हमारे वेक्टर पूरे के लगभग फिनिश हो गए, एक आध दो रह गया हो तो कोई बात नहीं है, ठीक है, लेकिन ना वैसे रहा नहीं है। देखिए अब समझते हैं Positive Vector और Negative Vector, ठीक है साहब। देखिए वेक्टर क्वांटिटी आए तो वेक्टर जो होता है पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है, जीरो भी होता है, ठीक है साहब। यानी कि अगर हम डिस्प्लेसमेंट लेते हैं, ठीक है, तो डिस्प्लेसमेंट हमारा कैसा होता है, नेगेटिव भी आता है, पॉजिटिव भी आता है, जीरो भी आता है। रेक्टिलिनियर मोशन वाली पहली वीडियो के अंदर मैंने समझा भी रखा है, ठीक है साहब। अब दूसरी चीज आती है हमारी, Positive Vector हो गया, Negative Vector हो गया, और इसके बाद में हमारा क्या हो गया, पॉजिटिव नेगेटिव जीरो, ठीक है साहब। तो पहले हम समझ लेते हैं Positive Vector, ठीक है। देखिए Positive Vector क्या चीज है, ठीक, समझते हैं हम Positive Vector. और यहीं पर ही हम समझेंगे Negative Vector. क्या समझेंगे? Negative Vector भी समझेंगे। और उसके बाद में हम यहाँ पर भी समझ लेंगे जीरो वेक्टर, ये दोनों समझ लेंगे, तीनों, ठीक है साहब। तो बस अब, अब दोबारा मैं ग्राफ बनाता हूँ, ठीक है। वो ग्राफ काम नहीं आया, अब काम आएगा। अरे क्या बना दिया, चलो Positive Vector. देखिए अगर हम किसी भी डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में जाएं, वाई डायरेक्शन में जाएं, ठीक है, यानी कि एक्स हमने ये ले लिया, ये हमने वाई ले लिया, और ये हमारा वाई डैश हो जाएगा, ये हमारा एक्स डैश हो गया, ठीक। देखिए किसी भी वेक्टर की डायरेक्शन एक्स एक्सिस पे लें, वाई एक्सिस पे लें, तो कैसी होती है? पॉजिटिव होता है। कैसा होता है? Positive Vector होता है। यानी कि अगर हम यहां से स्टार्ट करें, ठीक है, यहां से यहां जाते हैं, तो Positive Vector की डायरेक्शन कहां होगी? या तो अलोंग the x axis होगी या फिर अलोंग the Y axis होगी, ठीक, ये इस तरफ होगी। क्लियर हो गया? ऐसे हो सकता है। और अगर हम एक्स वाई जेड प्लेन के अंदर लें, किसके अंदर लें? एक्स वाई जेड प्लेन के अंदर, हम्म, एक्स वाई जेड। देखिए Positive Vector क्या हो, जिसका मैग्नीट्यूड, ठीक है, हमारा कैसा हो, पॉजिटिव मिल जाए, यानी कि डायरेक्शन हमारी प्लस में आ जाए, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं? Positive Vector बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Positive vector. यानी कि Positive Vector की डायरेक्शन कहाँ होगी? या तो along the, along the X axis हो, वाई एक्सिस हो और जेड एक्सिस हो, ठीक है। अगर हमारी अलोंग द पॉजिटिव आ रही है, मतलब अलोंग द एक्स एक्सिस आ रही है, along the Y axis, along the Z axis और अलोंग द हमारा along Y X Y Z axis आ रही है, तो इसको क्या बोलते हैं हम? Positive Vector बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Positive Vector बोलते हैं। अब देखिए सपोज कीजिए कि आपका ये कोई ग्राफ था, ठीक है, पॉइंट वेक्टर आपने जो स्टार्ट करा, ठीक है, वेक्टर की जो पोजीशन थी वो कितनी थी, यानी कि 2 मीटर तक की थी, तो इसका मतलब है वो 0 से 2 मीटर चला, तो यानी कि अगर हमने ये 1 ले लिया, ये 2 ले लिया, ठीक है, तो जब हम इसका वेक्टर रिप्रेजेंट करेंगे तो ये क्या हो गया, देखिए इसका मैग्नीट्यूड कितना हो गया, 2 हो गया। डायरेक्शन इसकी कहाँ पर है, पॉजिटिव डायरेक्शन में। कैसी डायरेक्शन में, पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो इसको हम क्या बोलते हैं, Positive vector. सेम इसी तरीके से वाई एक्सिस में होगा, ठीक है, इसी तरीके से हमारा जेड एक्सिस में होगा। अब देखिए आता है Negative Vector. Negative Vector को हम ऐसे भी समझ सकते हैं, देखिए अगर पॉजिटिव की डायरेक्शन इस तरफ जा रही है, ये पॉजिटिव है, क्या है ये पॉजिटिव, तो इसके अपोजिट में जो डायरेक्शन आएगी उसको क्या बोलते हैं, नेगेटिव एक्स एक्स, मतलब Negative Vector बोलते हैं, ठीक। तो Negative Vector की जो डायरेक्शन होती है वो कहाँ होती है, Negative Vector की डायरेक्शन होती है किधर की होगी, यानी कि अलोंग along the X prime हो, ठीक है, वाई प्राइम या फिर जेड प्राइम, तो इसको क्या बोलते हैं, Negative Vector बोलते हैं। क्या बोलते हैं, Negative Vector. अब सवाल आता है कि दो पॉजिटिव, एक Positive Vector है और एक Negative Vector है, क्या इन दोनों का मैग्नीट्यूड सेम हो सकता है? जी हो सकता है, मैग्नीट्यूड सेम भी हो सकता है, डिफरेंट भी हो सकता है, ठीक है। जैसे यानी कि अगर हम यहां पर देखें, क्लियर, कि क्या Positive Vector और Negative Vector, Negative Vector का मैग्नीट्यूड सेम होता है, मैग्नीट्यूड सेम होता है, ठीक है, तो आंसर है, आंसर यस होता है, ठीक है। जैसे कि आपसे कह दे कि एक कोई पोजीशन आ रही है जिसकी है minus three, minus three metre उसकी पोजीशन है, और दूसरे की है आपकी टू मीटर, वो सेम लिखा रहा है ना, थ्री मीटर प्लस थ्री मीटर। तो अब हम क्या करेंगे, एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। क्या, एक लाइन हम ड्रॉ करेंगे, ये हमने एक लाइन ड्रॉ कर ली, ठीक, इसके पॉइंट पे यहाँ पर चले गए, तो ये वन हो गया, ये टू हो जाता है मान लो, और ये कितना हो जाता है, थ्री हो जाता है, और ये कितना हो जाता है टू, और ये कितना हो जाता है थ्री। तो ये कितना हो गया माइनस का टू, ये कितना हो गया माइनस का थ्री, ये कितना हो गया प्लस का टू, और ये कितना हो गया प्लस का थ्री। तो कहने का मतलब है जब हम इसकी डायरेक्शन निकालेंगे, जब हम इसकी डायरेक्शन निकालेंगे यानी कि, तो अगर हम पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ चले तो हमने ये जीरो ले लिया, ठीक, तो देखो ये कितना गया, जीरो से तीन मीटर ही तो गया है, ठीक है, लेकिन डायरेक्शन इसकी कैसी है, पॉजिटिव है। और ये कितना गया, अगर हम यहाँ से इस वाले वेक्टर को देखेंगे तो इसकी डायरेक्शन कैसी हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, कैसी हो जाएगी, चेंज, यानी कि डायरेक्शन इसकी कैसी है, अपोजिट आ गई, कैसी आ गई, डायरेक्शन इसकी अपोजिट आ गई, लेकिन दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है। Positive Vector समझ में आ गया, ठीक है साहब, Negative Vector समझ में आ गया, ठीक है साहब। जीरो वेक्टर क्या होता है, जीरो वेक्टर <coughs> क्या <coughs> जीरो वेक्टर, देखिए जीरो वेक्टर है यानी कि ऐसा समझ लीजिए जीरो वेक्टर की डायरेक्शन हम डिफाइन नहीं कर सकते, लेकिन इसकी कुछ डायरेक्शन होगी, इसकी कुछ डायरेक्शन होगी, ठीक है साहब। देखते हैं, देखो यानी कि देखो यहां से आप चले, आपने ये पॉइंट ले लिया, ठीक, ये पॉइंट लिया कोई, और एक ये पॉइंट लिया, यानी कि दोनों का मैग्नीट्यूड कैसा हो, मैग्नीट्यूड कैसा होगा, दो वेक्टरों से जीरो वेक्टर समझेंगे हम, ठीक है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, क्या है, मैग्नीट्यूड सेम, ठीक। और रिजल्टेंट उनका हमें फाइंड करना है, क्या करना है, रिजल्टेंट फाइंड करना है, ठीक है। और डायरेक्शन कैसी होनी चाहिए, डायरेक्शन अपोजिट हो, कैसी हो डायरेक्शन, अपोजिट डायरेक्शन में हो, ठीक है साहब। यानी कि एक 2 मीटर की डायरेक्शन पॉजिटिव है और दूसरे की डायरेक्शन कितनी हो, 2 मीटर नेगेटिव हो। जब हम इसका रिजल्टेंट निकालेंगे, इसको हमने ले लिया वेक्टर ए और इसको हमने ले लिया वेक्टर बी। जब हम इन वेक्टर को ऐड कर देंगे, क्या कर देंगे, इन वेक्टर को जब हम ऐड करेंगे तो इनका जो रिजल्टेंट आ रहा है वो कितना आएगा, रिजल्टेंट आपको हो जाएगा 2 मीटर माइनस 2 मीटर, ये कैंसिल हो जाएगा, तो रिजल्टेंट इसका कितना हो गया, जीरो वेक्टर हो गया। यानी कि इसकी डायरेक्शन हम फाइंड नहीं कर सकते, लेकिन जीरो वेक्टर क्या होता है, डायरेक्शनल वेक्टर होता है। क्या होता है, जीरो वेक्टर हमारा कैसा होता है, डायरेक्शनल वेक्टर होता है, ठीक है साहब। अब इसके बाद चलते हैं हम किस पे, इसके बाद देखते हैं हमारे कौन से वेक्टर हैं जो हमें समझने हैं, ठीक। पॉजिटिव हो गया, नेगेटिव हो गया, कौन कौन से हो गए, एक तो हमारा Positive Vector हो गया, Negative Vector हो गया, पैरेलल और जीरो वेक्टर हो गया। क्या हो गया, जीरो वेक्टर। अब करेंगे बारी हम parllel Vector और Anti parallel Vector की। क्या होगा, parllel Vector और Anti parallel Vector, ठीक है साहब। यानी कि हमारा अब आ रहा है parllel Vector, ठीक है। देखिए parllel Vector क्या होगा, दो वेक्टरों की डायरेक्शन सेम होगी। कैसी होगी, डायरेक्शन सेम होगी। कोई भी दो वेक्टर ले लें, दो हो तीन हो, वो हमारे parllel Vector हो जाएंगे, ठीक है। ये हमारी क्या है, ये हमारा एक वेक्टर है और ये वेक्टर क्या है हमारा, वेक्टर बी है। एक को हमने वेक्टर ए दे दिया और एक को वेक्टर बी ये दे दिया। अभी ये दोनों कहाँ जा रहे हैं, अलोंग the x axis जा रहे हैं। दोनों की डायरेक्शन कैसी है, पॉजिटिव है। दोनों की डायरेक्शन कैसी है, पॉजिटिव है। अब एक वेक्टर हमने ये लिया और दूसरा वेक्टर हमने ये ले लिया, दोनों की डायरेक्शन कैसी है, नेगेटिव की तरफ है। क्या है, नेगेटिव की तरफ है। अच्छा, एक वेक्टर हमने लिया ये वाला, ठीक, और एक वेक्टर और लिया ये वाला, ठीक, और एक वेक्टर हमने ये लिया और एक वेक्टर ये ले लिया। यानी कि हमें दो तरीके से समझना है। देखिए मैंने क्या बताया था कि लेंथ Of vector क्या होता है, मैग्नीट्यूड कहलाता है। लेंथ Of vector क्या होता है, मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है साहब। इसको हमने नाम दिया वेक्टर ए और इसको हमने नाम दिया वेक्टर बी, इसको हमने नाम दिया वेक्टर ए, इसको भी हमने नाम दे दिया वेक्टर बी, इसको हमने नाम दिया वेक्टर ए और इसको नाम दिया हमने वेक्टर बी, इसको नाम दिया हमने वेक्टर ए और इसको नाम दिया हमने वेक्टर बी, ठीक है साहब। ये दो वेक्टर हैं। पहली कंडीशन और दूसरी कंडीशन में क्या करा गया है, इस वाली कंडीशन में और इस वाली कंडीशन में दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है। क्या है यहां पर, यानी कि मैग्नीट्यूड सेम, मैग्नीट्यूड सेम, और डायरेक्शन भी कैसी है, डायरेक्शन सेम। देखिए पैरेलल वेक्टर के लिए डायरेक्शंस कैसी होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए, ठीक है साहब। मैग्नीट्यूड भी हमारा सेम हो सकता है, डायरेक्शन भी हमारी सेम हो सकती है, क्लियर। तो देखिए दोनों का क्या है, मैग्नीट्यूड भी सेम है, डायरेक्शन भी सेम है। इसमें भी क्या है, मैग्नीट्यूड सेम है, यानी कि मैग्नीट्यूड ऑफ ए और मैग्नीट्यूड ऑफ बी, ठीक है, क्या है, बराबर है, यानी कि दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है, सेम है, और डायरेक्शन भी कैसी है, सेम है। लेकिन इसकी कैसी डायरेक्शन है, इसकी डायरेक्शन है हमारी पॉजिटिव डायरेक्शन। कैसी डायरेक्शन है, पॉजिटिव डायरेक्शन। और इन दोनों वेक्टर की कैसी डायरेक्शन है, नेगेटिव, ओ नेगेटिव डायरेक्शन है। कैसी है, negative direction, minus negative direction. क्या है भैया, नेगेटिव डायरेक्शन। तो हमको यहां से ये मालूम चला कि दो वेक्टर पैरेलल वेक्टर कब होते हैं, जब उनकी डायरेक्शन सेम है। मैग्नीट्यूड क्या हो सकता है, मे बी सेम हो सकता है, मे बी डिफरेंट हो सकता है। तो अभी हमने क्या देख लिया, दोनों की डायरेक्शन अपोजिट भी करके, मतलब दोनों की डायरेक्शन क्या पॉजिटिव भी ले गए, नेगेटिव भी ले गए, ठीक है। और हमने क्या देखा, मैग्नीट्यूड सेम ही है दोनों कंडीशन में। अब इस कंडीशन में देखो, ठीक है, अब हमें दिख रहा है इसकी लेंथ ज़्यादा है, ठीक है, तो इसका मतलब है magnitude of A greater than है किससे, मैग्नीट्यूड ऑफ बी। लेकिन दोनों की डायरेक्शन कैसी है, सेम है। कैसी है, सेम है, क्लियर। अब ये जब ए ग्रेटर देन हो सकता है तो मैग्नीट्यूड ऑफ बी भी बड़ा हो सकता है मैग्नीट्यूड ऑफ ए से, ठीक है, लेकिन दोनों की डायरेक्शन कैसी है, सेम है, यानी कि डायरेक्शन सेम है, डायरेक्शन सेम, ठीक। इनकी डायरेक्शन कैसी है, इनकी भी डायरेक्शन सेम है, डायरेक्शन सेम है, ठीक। मैग्नीट्यूड क्या है, डिफरेंट है, मैग्नीट्यूड क्या है, डिफरेंट है, यानी कि ए का मैग्नीट्यूड ज़्यादा है और बी का मैग्नीट्यूड कम है, तो बी का मैग्नीट्यूड भी ज़्यादा हो सकता है और ए का मैग्नीट्यूड कम भी हो सकता है। क्लियर हो गया। ये हमारा क्या हो गया, पैरेलल वेक्टर हो गया। अब इसके जस्ट अपोजिट क्या होता है हमारा, एंटी पैरेलल वेक्टर। क्या होता है, anti parallel vector, anti parallel vector. भैया एंटी पैरेलल वेक्टर क्या होता है, देखो दो वेक्टरों की डायरेक्शन क्या हो, डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट हो। डायरेक्शन क्या होगी, एक दूसरे के अपोजिट होगी। क्या होगी, डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट होगी। और दूसरी चीज क्या है, इनका मैग्नीट्यूड सेम भी हो सकता है और डिफरेंट भी हो सकता है। मैग्नीट्यूड सेम भी हो सकता है और डिफरेंट भी हो सकता है। अरे क्या बना दिया, चलो भैया ठीक। अब किसी को नाम दे दो, इसको नाम दिया हमने वेक्टर ए, इसको नाम दिया हमने वेक्टर बी, इसको नाम दिया हमने वेक्टर ए और इसको हमने दे दिया वेक्टर बी, इसको दिया हमने वेक्टर ए, इसको दिया हमने वेक्टर बी। पहली सिचुएशन में क्या है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है। भैया देखो मिला लो, दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है, सेम है। क्या है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है साहब। क्लियर। तो यानी कि डायरेक्शन इनकी कैसी होगी, डायरेक्शन अपोजिट होगी, डायरेक्शन will be opposite. क्या? डायरेक्शन will be opposite और मैग्नीट्यूड में, मैग्नीट्यूड में और मे नॉट बी सेम, और may not be same, either same होगा और डिफरेंट भी हो सकता है। मतलब देखो पहली कंडीशन में क्या है, दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है, एक Positive Vector है एक Negative Vector है। क्लियर हो गया इतना? ठीक है साहब। डायरेक्शन इनकी कैसी है, अपोजिट है। मैग्नीट्यूड पहली वाली कंडीशन में क्या है, सेम है। इस वाली कंडीशन में क्या है, देखो मैग्नीट्यूड डिफरेंट है, यानी कि इसमें क्या होगा, मैग्नीट्यूड ए बड़ा है और मैग्नीट्यूड बी छोटा है। इसमें क्या हो गया, मैग्नीट्यूड ए छोटा है और मैग्नीट्यूड बी बड़ा है। ठीक है, दोनों की डायरेक्शन कैसी है, अपोजिट है। यहां पर आपका खत्म हो जाता है Anti parallel Vector. क्या? Anti parallel Vector. ठीक है साहब, अब बात करते हैं इनकी कोको वालों की। किसकी? कोको वालों की। को इनिशियल, को टर्मिनस, को प्लानर। ठीक है साहब, इसको समझते हैं। को इनिशियल, देखिए अब आता है आपका को इनिशियल। क्या आता है? Co initial vector. Co initial vector क्या होगा? देखिए दो वेक्टर हो या दो से ज्यादा वेक्टर हो, स्टार्टिंग पॉइंट सेम होगा उनका। क्या होगा? स्टार्टिंग पॉइंट सेम होगा। ठीक है साहब, को इनिशियल वेक्टर यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट सेम, मैग्नीट्यूड वही, may be equal may not be equal. ठीक है साहब, अब को इनिशियल हम समझ लें। जैसे देखो सपोज कीजिए कि एक वेक्टर आपका ऐसे जा रहा है, ठीक है साहब, दूसरा वेक्टर आपका जो था उसकी डायरेक्शन कुछ इस तरह से थी, ठीक है साहब, और तीसरा वेक्टर क्या था आपका ऐसे जा रहा है, चौथा क्या है ऐसे जा रहा है, पांचवा क्या है ऐसे जा रहा है। ठीक है साहब, तो आपने पांच छह वेक्टर इकट्ठे ले लिए हैं। ठीक है, ये स्टार्ट कहाँ से हुए हैं, स्टार्टिंग पॉइंट इनका क्या है, इनिशियल पॉइंट ओ जीरो है, सेम पॉइंट से स्टार्ट हुए हैं। ठीक है, तो ए बी और सी डी और ई, सारे वेक्टरों का, सारे वेक्टरों का क्या है, स्टार्टिंग पॉइंट सेम है, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, को इनिशियल वेक्टर बोलते हैं साहब। को टर्मिनस वेक्टर क्या होते हैं भैया? को टर्मिनस वेक्टर। तो को टर्मिनस वेक्टर क्या होता है? को टर्मिनस वेक्टर उन वेक्टर को बोलते हैं जिनका टर्मिनल पॉइंट एक जैसा हो, एक ही पॉइंट पर आके मिले। क्या? एक ही पॉइंट पर आके मिलेंगे, को टर्मिनस वेक्टर। यानी कि अगर हमने एक वेक्टर इस तरह से लिया, ठीक है, एक वेक्टर हमारा इस तरह से जा रहा है, दूसरा वेक्टर यहां से आ रहा है, तीसरा वेक्टर हमारा यहां से आ रहा है, तो इनका जो मिलने वाला पॉइंट है वो कैसा है, सेम है। क्या है? सेम पॉइंट पर मिल रहे हैं, तो इनको क्या बोला जाता है, को टर्मिनस वेक्टर। सेम वही कंडीशन, को टर्मिनस वेक्टर, मैग्नीट्यूड मे और मे नॉट बी सेम। ठीक है, मैग्नीट्यूड मे और मे नॉट बी सेम। ठीक है साहब, ये स्टार्ट होती है आपकी लामी थ्योरम भी आती है इसके अंदर। क्या आती है? लामी थ्योरम। और इसको हम सॉल्व कैसे करते हैं? तो अगर हमने इसको वेक्टर ए लिया है और इसके सामने का एंगल अल्फा ले लें, ठीक है, और इसको हमने वेक्टर बी लिया है तो इसके सामने का एंगल हम क्या ले लेते हैं? बीटा। इसको हमने वेक्टर सी लिया है तो इसके वेक्टर इसकी डायरेक्शन हम क्या ले लेते हैं? इसका एंगल कितना ले लेते हैं? गामा। क्या ले लेते हैं? गामा। तो लामी थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा? साइन अल्फा अपॉन ए, ठीक है, यानी कि ए अपॉन साइन अल्फा ले लेते हैं, ठीक है, या साइन अल्फा अपॉन ए ले लें, ठीक है, साइन अल्फा अपॉन ए ले लेते हैं। चलो साइन अल्फा अपॉन ए यानी कि साइन बीटा अपॉन बी और साइन गामा अपॉन सी, ठीक है। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ए अपॉन साइन ए, ठीक है, बी अपॉन साइन बी और सी अपॉन साइन सी, ठीक है। जब इनको पॉइंट मानेंगे तो एक जगह के लेंगे, एक जगह वन अपॉन के ले लेते हैं, ठीक है। ये आपका क्या हो गया? Co terminous vector हो गया। अब आता है आपका को प्लानर वेक्टर। कौन सा? को प्लानर वेक्टर। क्या? को प्लानर वेक्टर। देखो को प्लानर वेक्टर क्या होता है, हम कोई एक एक्स वाई प्लेन बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं? X Y plane. Clear. अब दो वेक्टर क्या होंगे, एक ही प्लेन के अंदर हो, ठीक है, यानी कि दो हो तीन हो, वो सब क्या होंगे, एक ही प्लेन के अंदर हो, तो उनको क्या बोला जाता है? को प्लानर वेक्टर। यानी कि क्या होगा, सिंगल प्लेन के अंदर वेक्टर होंगे। कौन से होंगे? Vector on a single plane, vector on a X Y plane, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं? को प्लानर वेक्टर। जैसे सपोज कीजिए कि आपने यहां पर, कहां पर, यहां पर एक बॉल रखी और यहां पर एक आदमी बिठा ला, इसने इस पे जैसी किक करा तो ये क्या होगा, इस तरह से ये प्रोजेक्टाइल बनाते हुए जाएगा। किस तरह से? प्रोजेक्टाइल बनाते हुए जाएगा। अब देखिए हमने क्या करा, यहां पर जब इसकी कुछ वेलोसिटी होगी ना, इसको we velocity से हमने प्रोजेक्ट करा है एंगल थीटा से, ठीक। तो अब हम क्या करेंगे, इसके वेक्टर, इसके वेक्टर का रिजोल्यूशन करेंगे, तो एक एक्स एक्सिस में जा रहे होगा, एक वाई एक्सिस में जा रहे होगा। जैसे इस वाले पॉइंट पे निकालेंगे तो एक एक्सिस इधर जा रहे होगा, एक एक्सिस पे इधर जा रहे होगा, और एक हमारा, ये हमारी टेंजेंशियल लाइन होगी जो स्पर्श करके दू-, ए, जाएगी। एक हम यहाँ पर खींच लेंगे, एक हम यहाँ पर खींच लेंगे, इस पर एक लाइन और ड्रॉ कर लेंगे। तो ये सब क्या है, एक ही प्लेन के अंदर है ना, यानी कि ये इसकी क्या होगा, you x component होगा, ये इसका कितना होगा, यू वाई कंपोनेंट होगा, ठीक। ये इसका कितना होगा, you x component होगा, ये कितना होगा, यू वाई कंपोनेंट होगा, और ये एंगल हमारा चेंज होता रहेगा। क्लियर, ये एंगल हमारा चेंज होता रहेगा। तो कोप्लानर वेक्टर क्या होते हैं, उन वेक्टर को बोला जाता है जो एक ही प्लेन के अंदर हो। क्या इसके अंदर हो, एक ही प्लेन के अंदर हो। सर्कुलर मोशन में भी क्या होते हैं, कोप्लानर वेक्टर होते हैं। यहां तक समझ में आ गया कोप्लानर। अब बात कर लेते हैं कोलिनियर वेक्टर की। किसकी? Collinear vector. क्या? Collinear vector साहब, को लीनियर Vector. भैया Collinear Vector क्या होता है? वो वेक्टर जो एक ही लाइन पर हो, क्या हो, एक ही लाइन पर चल रहे हो, तो उनको क्या बोलते हैं हम? Collinear Vector बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Collinear vector. सपोज करो ये हमारा कोई स्ट्रेट पाथ है, क्या है, कोई स्ट्रेट पाथ है, ठीक है, और यहाँ पर हमने कोई बॉल बना ली, एक कोई एक ही हमने बॉल ले ली, और एक हमने ये बॉल ले ली, और ये हमने एक और बॉल ले ली, ठीक है, ये तीन चार बॉलें हमने ले ली, ये चल रही हैं। इस बॉल का नाम दिया हमने ए, इसको नाम दिया हमने बी, इसको नाम दिया हमने सी। देखिए इनका मैग्नीट्यूड सेम हो डिफरेंट हो कोई फर्क नहीं है, ठीक है। डायरेक्शन भी क्या होता है, एक ही लाइन में हो जी, कहाँ हो, एक ही लाइन पर हो, ठीक है, एक ही लाइन पर हो, ठीक है साहब, क्लियर हो गया। जैसे ये इधर जा रहा है, ये भी इधर जा रहा होगा, मान लो ये भी इधर जा रहा है, ये भी इधर जा रहा है, तो ये सब क्या है, Collinear Vector है, लेकिन इनकी डायरेक्शन कैसी है, सेम है। क्या है, डायरेक्शन सेम है, ठीक है साहब, क्लियर हो गया। अब अगर हम कोलाइजन पढ़ लें, इसको इधर लिया है और इसको इधर लिया है, तो इनकी डायरेक्शन क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी भाई। इनकी डायरेक्शन कैसी होगी, चेंज होगी, यानी कि ए एम ऑब्जेक्ट का मास इधर से जा रहा था और एक टू एम ऑब्जेक्ट का मास इधर से आ रहा था। अब ये कॉम्पैक्ट होंगे, यानी कि कोलाइजन होगा, इनके बीच में टक्कर होगी, एक ही लाइन पर तो है, लेकिन डायरेक्शन इनकी कैसी है, अपोजिट है। Collinear Vector भी हो गया, ठीक है साहब, Co planar Vector हो गया, ठीक है साहब। कौन सा रह गया अब, अब कौन सा रह गया, कोई रह गया, एंटी पैरेलल पैरेलल सब हो गए, ठीक है, यहाँ तक तो सब हो जाते हैं, ठीक है। अरे क्या है, कहाँ गया भाई, ठीक है, कौन सा हो गया हमारा, एंटी पैरेलल हो गया, को इनिशियल हो गया, को टर्मिनस हो गया, को प्लानर हो गया। एक और था हमारा जो भी नंबर हो इसका, Collinear Vector. क्या, Collinear Vector. भैया इनको भी समझ लिया हमने, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैं समझा दूं Fixed Vector, ठीक है। Fixed Vector क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर को हम Fixed Vector बोलते हैं, जिसका इनिशियल पॉइंट फिक्स हो। क्या हो, इनिशियल पॉइंट फिक्स हो, वो क्या कहलाता है, Fixed Vector. या फिर फ्री, क्या नाम है उसका, Fixed Vector में free Vector कैसे आ सकता है भाई, इसको हटाओ। Fixed Vector को बोलते हैं हम लोकलाइज्ड वेक्टर। क्या बोलते हैं, लोकलाइज्ड Vector भी बोलते हैं। क्लियर हो गया। नॉन लोकलाइज्ड क्या होते हैं, यानी कि फोर्स है हमारा, ठीक है, वेलोसिटी है, एक्सेलरेशन है, ये सब क्या है, नॉन लोकलाइज्ड वेक्टर है, इनका कोई इनिशियल पॉइंट फिक्स नहीं होता है। क्लियर हो गया, ठीक। वेलोसिटी चेंज होती रहती है, ठीक है, तो इनका मैग्नीट्यूड चेंज हो गया, डायरेक्शन इनकी सेम रहती है। क्लियर हो गया। रिटार्डेशन है तो एक्सेलरेशन अपोजिट में आ जाता है, डिस्प्लेसमेंट है, ब्रेक लगा दिया तो डिस्प्लेसमेंट आगे जा रहा है, वेलोसिटी पीछे आ रही है, एक्सेलरेशन पीछे आ रहा है, नहीं स्पीड डाउन हो गया, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन दोनों एक साथ में है तो स्पीड अप हो गया। क्लियर हो गया, यहाँ तक समझ में आ गया। चलो भैया, Polar Vector क्या होता है, ठीक है, देखो Polar Vector जो है ये क्या देते हैं, रोटेशनल इफेक्ट देते हैं। क्या देते हैं, रोटेशनल इफेक्ट, ठीक है। मैं Polar Vector को अलग समझा देता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। यानी कि हमने लिया Polar Vector, क्या, Polar Vector, ठीक है साहब। देखिए Polar Vector क्या होगा, किसी पॉइंट पर हम इसको रोटेट कराएंगे, ठीक है। मान लो कोई पार्टिकल है, वो यहाँ पर रोटेट कर रहा है, कुछ टाइम बाद यहाँ पर आ गया, एक डायरेक्शन इसकी ये थी, एक डायरेक्शन ये थी, ठीक है। तो पोलर वेक्टर क्या होगा, जो रोटेशनल इफेक्ट देते हैं, यानी कि या तो क्लॉकवाइज जाएगा, ठीक है, क्लॉकवाइज जाता है, ठीक है, क्लॉकवाइज यानी कि पहले जाता है एंटी क्लॉक, कहाँ जाता है, एंटी क्लॉक। तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में क्या होगा, पॉजिटिव इफेक्ट आता है, और हमारा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में क्या होता है, नेगेटिव इफेक्ट आता है। क्लियर हो गया। जैसे हमारी एंगुलर वेलोसिटी हो गई, लीनियर वेलोसिटी, वो एंगुलर वेलोसिटी हो गई, एंगुलर एक्सेलरेशन हो गया, डिस्प्लेसमेंट, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो गया, ये सब क्या है, पोलर वेक्टर है। क्लियर हो गया। अब हमारा पोलर वेक्टर के बाद में क्या था, खत्म ही हो गए पोलर वेक्टर के बाद में, सही है। अब आता है आपका यूनिट वेक्टर और ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर। तो भैया इसको थोड़ा सा मैं ढंग से समझाऊंगा, मैं चलता हूं यहाँ पर एक्सप्रेस यूनिट वेक्टर, चलो मैं यहाँ समझा देता हूँ ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर। देखो सबसे पहली चीज ऑर्थोगोनल क्या होता है, ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर, ठीक। यूनिट वेक्टर को हम के से रिप्रेजेंट, वो से कैप लगा के रिप्रेजेंट करते हैं। मान लो ए कोई वेक्टर है तो इसका यूनिट वेक्टर कितना हो गया, कैपिटल ए, ठीक। वेक्टर कितना हो गया, ये हो गया, और ए क्या है हमारा, मैग्नीट्यूड है। क्या है, मैग्नीट्यूड। और ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर क्या होता है, तीन एक्सिस जो क्या हो एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर हो, 90 डिग्री पर हो, ये सब क्या कहलाते हैं, ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर कहलाते हैं, ठीक है। कौन से, ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर। एक वेक्टर ये, एक वेक्टर ये, एक वेक्टर ये, ठीक है। देखो orthogonal vector Co initial vector होता है। क्या होता है, को इनिशियल वेक्टर होता है, ठीक है साहब। यानी कि ये हमने अगर ले ली इसको एक्स एक्सिस, इसको लिया हमने वाई एक्सिस और इसको लिया हमने जेड एक्सिस, ठीक है। तो ये सब क्या है, हमारे ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर होते हैं, इनकी एक स्पेसिफिक डायरेक्शन होती है, ठीक है। यानी कि अगर हम किसी पार्टिकल को यहाँ से यहाँ पहुँचा दें, या फिर इसके जब हम स्पेस देखेंगे स्पेस में, तो यहाँ पर पॉइंट क्या है, अब थ्री डी में आ गया ना एक्स वाई जेड। तो अब ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन होगी वो एक्स एक्सिस पे भी होगी, वाई एक्सिस पे भी होगी और जेड एक्सिस पे भी होगी। तो मान लो इसका इफेक्ट यहाँ पर आ रहा है, हमने इसको और आगे बढ़ा लिया यहाँ पर, इसका इफेक्ट नीचे भी देखने के लिए, तो एक हमारी जेड एक्सिस हो जाएगी और एक हमारी वाई एक्सिस हो जाएगी, ठीक है। <coughs> इनके वेक्टर की जो इक्वेशन होती है, वेक्टर आर इक्वल टू कितना होता है, X I cap plus Y J cap plus Z K cap. इसको पोजीशन वेक्टर में समझाऊंगा जब मैं मोशन इन अ प्लेन पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर तो ये आर वेक्टर हो गया हमारा कितना, X vector plus Y vector plus Z vector, ये भी हो जाता है। यूनिट वेक्टर क्या होता है भैया, तो देखिए यूनिट वेक्टर में क्या होगा, जब हम कोई वेक्टर लें, हमने सपोज किया ए वेक्टर ले लिया, अब इसको हमें थ्री डी में तोड़ना है, किसमें, थ्री डी में। तो यूनिट वेक्टर क्या होगा, ठीक है, यूनिट वेक्टर देखिए यहां से समझ लें, ठीक है, यहां पर लिखा है ना एक्स आई कैप और ये, तो हमारा वेक्टर एक्स कितना हो जाएगा, एक्स कितना हो गया, एक्स आई कैप, यानी कि मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स और आई कैप। तो आई कैप is equal to कितना हो गया, vector x upon x magnitude. इसी तरीके से हमारा जे कैप क्या हो जाएगा जी, वाई डायरेक्शन होती है, ये वाली एक्स डायरेक्शन हो गई, तो जे कैप हमारा कितना हो जाएगा, Y vector upon magnitude of Y. Clear? कितना हुआ टाइम, 18 हुए। चलो अब इसी तरीके से अगर हम के कैप लें, ठीक है, तो के कैप हमारा कितना हो जाएगा, Z vector upon mod of Z. ठीक है, ये सब हमारे क्या होते हैं, यूनिट वेक्टर होते हैं। अगर हम टू डी में पढ़ रहे हैं तो एक्स वाई लेंगे या फिर वाई जेड लेंगे या फिर जेड एक्स लेंगे। अगर हम वन डी में पढ़ रहे हैं तो क्या होगा, एक्स लेंगे या फिर सिंगल वाई लेंगे या फिर सिंगल जेड लेंगे। ठीक है, और अगर हम एक्स वाई प्लेन में पढ़ रहे हैं तो एक्स वाई, वाई जेड या फिर जेड एक्स, दो प्लेन कोई लेके चलते हैं। क्लियर? और थ्री डी में हम क्या करते हैं, तीनों लेके चलते हैं। जिस हिसाब से अगर हमने टू डी में लिया तो पहले जेड गायब हो जाएगा, अगर जेड को जेड है तो वाई गायब हो जाएगा, अगर वाई है तो एक्स गायब हो जाएगा, कोई दो वेक्टर रहेंगे। ठीक है, तो ये क्या होता है हमारा ऑर्थोगोनल यूनिट वेक्टर। अब टॉपिक लिखा है यहां पर express a unit vector notation. ठीक है साहब, यानी कि हमें यूनिट वेक्टर का नोटेशन दिखाना था। Components Of vector है इसमें, Components Of vector भी है, express in a unit vector notation. चलो अब देखिए इसमें चार केस है हमारे, कितने केस, फोर। या पहले हम समझ लें Components Of vector, फिर उसके बाद में समझेंगे। अब इसको देखिए, Component Of vector in 2D और Component Of vector in 3D। Clear? देखिए Components Of vector हमें देखने हैं, ठीक है। चलो Components Of vector, हमने कोई ये ले लिया एक्स वाई प्लेन, क्या लिया, कोई एक्स वाई प्लेन ले लिया। क्लियर हो गया, ठीक है। अब इस एक्स वाई प्लेन के अंदर हम क्या करेंगे, इस एक्स वाई प्लेन के अंदर क्या करना है हमको, मान लो कोई ए वेक्टर है या कोई वेक्टर हो सकता है हमारा, कुछ भी होगा इसका नाम, ये हमारा वेक्टर ए है। अब इसको हमें रिजॉल्व करना है एक्स वाई प्लेन के अंदर, किसमें, एक्स वाई कंपोनेंट में इसको तोड़ना है। ठीक है साहब, तो देखो ये अगर हम इसको थोड़ी देर के लिए बॉल ले लें, कोई एक बॉल लेते हैं, ठीक, जैसे ही हम इस बॉल को किक करेंगे तो ये किस तरह से जा रहे होगा, इस तरह से जाएगा, इस तरह से बढ़ेगा बढ़ेगा बढ़ेगा। तो ये क्या हो रहा है, इसके कंपोनेंट चेंज हो रहे हैं, यानी कि कुछ ये एक्स में जा रहा है, कुछ ये वाई में जा रहा है, कुछ ये जेड में जा रहा है। मोशन है ना टू डी हो गया। इस वेक्टर को उठा के अगर हम यहाँ पर फिक्स कर दें, चलो कोई बात नहीं है, मत करो, ठीक। हमने क्या किया, ये वेक्टर लिया, ठीक है। अब हमने देखा ये कुछ एक्स डायरेक्शन में भी जा रहा था, इस एक्स डायरेक्शन में, और ये कुछ वाई डायरेक्शन में भी जा रहा था, ठीक है साहब। तो बेस एक्स से हमने बनाया थीटा, क्या बना लिया, थीटा, और इस वेक्टर को हमने नाम दिया है वेक्टर ए, क्या, वेक्टर ए। तो वेक्टर ए ये वाली जो डायरेक्शन हो जाएगी कितनी हो जाएगी आपकी, ए एक्स हो जाएगी, और ये कितना हो जाएगा, ए वाई हो जाएगा। अब क्या करेंगे, वेक्टर को शिफ्ट कर देंगे, वेक्टर को हम शिफ्ट कर देंगे, ठीक है साहब। ये वेक्टर हमारा ऐसे जा रहा था, ठीक है, और इस वेक्टर को हम ऐसे लेके आए यहाँ पर, और अब हमें क्या करना है, इस वेक्टर पे कुछ कंडीशन फिक्स कर देनी है, ये रहा, और हमने यहाँ पर ये वेक्टर इसके ऊपर फिक्स कर दिया, ये हमारा एंगल थीटा हो गया, ठीक है। तो जैसे ये ए वाई को रिप्रेजेंट कर रहा था, इसी तरीके से ये भी हमारा किसको रिप्रेजेंट कर देगा, ए वाई को, और ये हमारा किसको रिप्रेजेंट कर देगा, ए जेड को। तो वेक्टर ए किन कंपोनेंट में टूटा, वेक्टर ए एक तो गया A X I cap direction में और दूसरा कहाँ गया, ए वाई जे डायरेक्शन में। क्लियर। अगर हम देखें तो इसका ये रिजल्टेंट होगा ए, हमें ए वाई देखना है कितना होगा, तो हम जानते हैं साइन थीटा लगा देंगे, एक जगह हम लगा देंगे कॉस थीटा, ठीक है साहब। हम जानते हैं sine theta is equal to कितना होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो ए वाई is equal to कितना हो जाएगा, mod of vector A, A Y is equal to कितना हो गया हमारा, ए साइन थीटा। क्लियर। इसी तरीके से हमारा कॉस थीटा कितना हो जाएगा, कॉस थीटा हमारा हो जाएगा cos theta is equal to base upon hypotenuse, तो बेस हमारा कितना है ए एक्स और हाइपो हमारी कितनी है ए, तो ये ए एक्स is equal to कितना हो गया ए कॉस थीटा, कितना हो गया A X is equal to A हो गया हमारा ए कॉस थीटा, और ए वाई is equal to कितना हो गया हमारा ए साइन थीटा, ठीक है साहब। तो इसकी इक्वेशन हम ऐसे भी लिख सकते हैं, vector A is equal to A X की जगह कितना लिखेंगे, A cos theta I cap plus A Y sine theta J cap. ये क्या है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में, ये क्या है ए एक्स आई कैप में, किसमें, ए एक्स आई कैप में। क्लियर हो गया था ना? हाँ ठीक है साहब, क्लियर हो गया। चलो अब देखते हैं जरा इसके ऊपर एक न्यूमेरिकल देख लें। आपको सपोज करो ये पॉइंट दी हुए है टू कॉमा थ्री, अब इसमें पूछता है आपको इनमें वेक्टर नोटेशन में दिखाना है, ठीक। ये कोई वेक्टर ए था, इसकी पोजीशन है टू कॉमा थ्री, कितनी है टू कॉमा थ्री साहब, क्लियर हो गया। और हाँ, यहाँ पर अगर हम इसकी डायरेक्शन देखेंगे तो डायरेक्शन निकालने के लिए हम क्या करते हैं, डायरेक्शन is equal to कितना हो जाएगा, यहाँ से ये कितना एंगल बना रहा है टेन थीटा, तो tan theta is equal to कितना हो जाएगा A Y upon A X हो जाएगा, ठीक। ये हमारी क्या हो जाती है, डायरेक्शन हो जाती है, ठीक है साहब। चलो ये था हमारा। अब हमें देखना है ये किस डायरेक्शन में, एक्स में, और ये कितना है वाई में। अब हमें किसमें बनाना है, इसका वेक्टर नोटेशन बनाना है, तो ये कितना हो जाएगा टू, ठीक है, टू किस डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में, तो ये हो गया हमारा टू आई कैप, ठीक है, और ये हमारा कितना हो जाएगा थ्री जे कैप। क्लियर हो गया। अब पूछ ले आपसे इसकी डायरेक्शन कितनी होगी, तो हम जानते हैं टेन थीटा या टेन अल्फा इजकल टू कितना होता है, tan theta is equal to Y upon X होता है, कितना होता है वाई अपॉन एक्स, तो ये कितना हो जाएगा आपका थ्री अपॉन टू हो जाएगा, ठीक है। तो थीटा इजकल टू कितना हो गया हमारा टेन इनवर्स, ठीक है, थ्री अपॉन टू। अगर हमें एंगल याद है तो एंगल लिख दें, वरना हम यहीं तक छोड़ सकते हैं। क्लियर हो गया, इतना समझ में आ गया, यानी कि वेक्टर ए के नोटेशन हो गए। अच्छा सर एक चीज़ बताओ, क्या कि ये तो हमने देख लिया, ठीक है, कि वेक्टर हमारा एक्स वाई प्लेन में हम पॉजिटिव लेके चल दिए, तो ये तो हमारी एक जनरल कंडीशन हो गई, ठीक है साहब, जनरल कंडीशन हो गई साहब। क्या सर वेक्टर इस तरह से भी रिजॉल्व हो सकता है? मतलब बारिश हो रही है यार, हंस रहा है, हंसने दो, एक ऐसे भी हो सकता है, कोई चीज़ हमारी ऐसे भी जा सकती है, ठीक है, और कोई हमारी बॉल इस तरह से भी हम फेंक सकते हैं, तो ये भी तो होते हैं। हाँ, इनमें भी कंडीशन बनेगी, बिल्कुल बनेगी साहब। तो कंपोनेंट हम तोड़ देंगे साहब, कंपोनेंट हम इनके तोड़ देंगे, एक हमने ये ले लिया और एक हमने ये ले लिया। किससे हम थीटा बनाते हैं? बेस से थीटा बनाते हैं, ठीक है, एक्स एक्सिस से। ये हमारी नेगेटिव एक्स एक्सिस में जा रही है, ये हमारी वाई एक्सिस में जा रही है, ठीक है साहब। नहीं सर ऐसा समझ में नहीं आया, अच्छे से समझाओ, चलो अच्छे से समझाते हैं इससे, अच्छे से। चलो अरे कहाँ पहुँच गए हम, express in a unit vector notation, ठीक है, यहाँ से समझाते हैं। देखो हमने ये चार प्लेन ले लेते हैं, ठीक है, पहले लेते हैं केस फर्स्ट। क्या लेते हैं? केस फर्स्ट। केस फर्स्ट तो अपना वही है, जनरल कंडीशन है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि हमने अपना एक्स वाई प्लेन जो बनाया है, एक्स वाई प्लेन, अब इस तरह से करा लेते हैं, वेक्टर को अब इस तरह से लेके जाएंगे। केस टू में अब क्या करेंगे, वेक्टर को हम इस तरह से लेके आएंगे। अरे क्या बना दिया, ये हमारा केस टू हो गया, ठीक, और एक केस और डाल देते हैं हम, केस थ्री। अरे क्या है भाई, ये रहा, ठीक। अब वेक्टर शिफ्ट करा दो साहब, करा रहे हैं। तो अब हम करेंगे क्या, देखो हमने यहाँ से ले लिया कि वेक्टर हमारा कुछ इस तरह से जा रहा था, ठीक है, ये वेक्टर की डायरेक्शन थी, क्लियर। तो अब हम इसके ऊपर क्या करेंगे, वेक्टर शिफ्ट करेंगे, ठीक है साहब कर लो। इसका सर हमने ये ले लिया और इसका हमने ये ले लिया, सर बेस से हमने एक्स भी बना लिया, बेस से हमने थीटा बना लिया। ये हमारा कितना हो गया, ये हमारा वेक्टर ए है, तो ये कितना हो गया, ए एक्स हो गया, और ये वाला हमारा कितना हो गया, ए वाई हो गया। सर आपने बताया वेक्टर भी शिफ्ट कर दो, ठीक साहब, तो सर हमने इसका परपेंडिकुलर यहाँ पर ला के शिफ्ट कर दिया, सर ये हमारा शिफ्ट हो गया, ठीक है साहब। तो अब ये हमारा क्या दिखाने लगेगा, ये हमारा ए वाई दिखाने लगेगा, ठीक। तो अब इसकी रिजल्टेंट इक्वेशन क्या होगी, देखो X direction negative, Y direction positive, ठीक है, तो minus A X I cap plus A Y J cap. हम जानते हैं ए एक्स इक्वल टू कितना होता है हमारा, ए कॉस थीटा, ठीक है, I cap plus A Y sine theta, ठीक, जे कैप। क्लियर हो गया इस कंडीशन में, ठीक है साहब। हाँ, इधर भी करा दो, कर लो साहब, लो वेक्टर हमने ऐसे शिफ्ट कर लिया, ठीक, एक्स वाई कंपोनेंट तोड़ लिए, ये सर एक्स हो गया, ये हमारा वाई हो गया, एक्स से सर आपने बना था थीटा, बना दिया हमने, लो साहब थीटा। सर वेक्टर भी शिफ्ट करा दें, बिल्कुल करा दो साहब, बिल्कुल करा दो, लो साहब करा दिए, ठीक। तो कौन सा, इस वाले वेक्टर को आपने यहाँ शिफ्ट कर लिया और इस वाले वेक्टर को आपने यहाँ शिफ्ट कर लिया, तो आपको क्या दिख गया, ये ट्रायंगल दिख गया। देखो एक्स नेगेटिव वाई नेगेटिव, ठीक है। तो अब जनरल इक्वेशन, इसकी जो इक्वेशन होगी वो कितनी हो गई, ए एक्स, ये केस फर्स्ट है, ये डाल दो केस सेकंड, क्या डाल दो, case second. Vector A is equal to sir कितना हो गया, vector A is equal to हो गया हमारा negative A X I cap plus negative A Y J cap. बारिश भैया इन्हीं में होती है, या तो इन्हीं में होगी या फिर इनमें होगी, ठीक है। ये तो गेंद फेंकी जा रही है, क्लियर हो गया। ए एक्स ए वाई भी हमारा कैसा, नेगेटिव, कैसा, नेगेटिव। सर ए एक्स की जगह हमने लिख दिया A cos theta I cap minus A Y sine theta, ठीक है, जे कैप, ठीक है, यही था। यानी कि एक्सप्रेस इन नोटेशन जो था कंपोनेंट्स ऑफ टू वेक्टर कहाँ गया, उसमें मैंने करा दिया था ये express in, express a unit vector notation, तो वही चीज़ है जो मैं करा रहा हूँ, ठीक है। Express a unit vector notation, चलो यहाँ पर है, ये रहा, क्लियर। ये हो गई हमारी इक्वेशन, क्लियर हो गया। चाहे तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, माइनस ले लें कॉमन, तो A cos theta I cap, इसको करें ब्रैकेट में बंद, A Y sine theta J cap, ठीक। अब इधर गिरा दो, लो साहब गिरा दिया, वेक्टर शिफ्ट कर दो, सर तोड़ दिए, ये रहे, थीटा एक्स से बना लिया, ये ए एक्स हो गया, ये ए वाई हो गया। सर वेक्टर भी शिफ्ट कर दिए, लो साहब कर दिए, इसका भी वेक्टर शिफ्ट कर दिया, कर दिया, ठीक साहब। क्या हो गया, अब देखो एक्स पॉजिटिव है, वाई नेगेटिव है, एक्स पॉजिटिव है, वेक्टर ए कितना हो गया, A X I cap plus, अब देखो वाई कैसा है, नेगेटिव, तो A Y J cap, A X की जगह आपने कितना रख दिया, A cos theta I cap minus A Y sine theta J cap. Clear हो गया था ना, ठीक है। एक्सप्रेस यूनिट वेक्टर नोटेशन भी हो गया, ठीक है। दो मिनट थोड़ा रेस्ट कर लूँ, अरे रे। एक्सप्रेस मतलब यूनिट वेक्टर नोटेशन भी हमने देख लिया। कुछ बचता है अब क्या, vector components in 3D, क्या vector components in 3D। देखो 3D में यानी कि vector component in 3D, अब तक क्या देखा था आपने, 2D में देखा था, अब 3D में देखना है, ठीक है। तो देखो हमने अपना कोई एक्स वाई प्लेन बनाया और इसमें एक जेड भी जोड़ दिया, तो जो कौन सा प्लेन उड़ा रहे हो तुम, एक्स वाई जेड प्लेन उड़ा रहे हो, क्लियर, ठीक। अब यहां पर हमने देखा कि हमारा एक वेक्टर था ए, ठीक है साहब, इसको आपने एक्स ले लिया इसको आपने वाई ले लिया, इसको आपने जेड ले लिया। अब देखिए जी एक्स एक्सिस से वेक्टर कुछ एंगल बना रहा है, तो हमने नाम दे दिया एंगल अल्फा। क्या दे दिया हमने, नाम एंगल दे दिया इसको अल्फा। अब हम देखते हैं जेड एक्सिस से भी कुछ एंगल बना रहा है, कौन सी एक्सिस से, जेड एक्सिस से कुछ एंगल बना रहा है साहब, हमने जेड एक्सिस से कुछ एंगल यहाँ पर बना रहा है, वाई एक्सिस से कुछ एंगल बना रहा है, ये ये रहा हमारा, ठीक है। कितना नाम दिया इसको हमने, दिया क्या, हम्म, बीटा, और इसको हमने नाम दे दिया गामा। क्लियर। अब हमको देखना है, देखिए यहाँ पर क्या होगा, कॉस वाली प्रॉपर्टी आनी है, क्या आनी है, कॉस एंगल की प्रॉपर्टी लेके आएंगे, ठीक है साहब। यानी कि इसमें हम कोसाइन देखते हैं, तो देखो भैया कोसाइन देखो, अभी चाहे कुछ और देख लियो, ठीक, थोड़ी देर के लिए ज़रा समझ लो। यहाँ से, यहाँ से एक थीटा बन गया और एक यहाँ से ये थीटा बन गया, कुछ ये जेड से भी थीटा बना रहे होगा, ठीक है। तो हम जानते हैं कॉस थीटा इजकल टू कितना होता है, अब हमें बेस तो पता है और परपेंडिकुलर उसका हाइपो पता है, उसके हमें पता करने की अब जरूरत नहीं है। तो हम जानते हैं cos alpha is equal to कितना हो जाएगा, कॉस थीटा इजकल टू कितना होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो बेस यहाँ से कितना होगा, एक्स एक्सिस से ए एक्स होगा ना, एक्स एक्सिस से हमारा बेस कितना होगा ए एक्स, वाई एक्सिस से हमारा कितना होगा ए वाई, और इससे कितना होगा हमारा ए जेड। लो साहब हो गया A X, cos theta is equal to base upon hypotenuse हो गया हमारा ए, ठीक है साहब। कॉस बीटा, तो कॉस बीटा हमारा कितना होगा, A Y upon magnitude of A, ठीक है साहब। कॉस गामा कितना होगा, A Z upon magnitude of A. Clear. अगर हम इनको लेंथ इक्वल कर लें, इसको ले लें एल, इसको ले लें एम और इसको ले लें एन, ठीक है साहब। और देखो वेक्टर ए के कंपोनेंट्स आपने किस में तोड़ने हैं, थ्री डी में। तो वेक्टर ए के कंपोनेंट जो होंगे थ्री डी में वो कितने होंगे, A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap होगा। अब जब इसका मैग्नीट्यूड निकालना होगा तो मैग्नीट्यूड हम क्या करेंगे, नीचे मैग्नीट्यूड है ना, तो कितना हो जाएगा, ए एक्स का स्क्वायर प्लस ए वाई का स्क्वायर प्लस ए जेड का स्क्वायर, ये सारी चीज़ें होंगी, ठीक है साहब। अब हम क्या करें, इन इक्वेशन को स्क्वायरिंग बोथ साइड करके जोड़ दें, या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। देखो कॉस अल्फा, अब आपका कितना हो जाएगा, ए एक्स अपॉन, ठीक है, ए एक्स अपॉन कितना हो जाएगा, under root A X square plus A Y square plus A Z square. Similarly आपका कितना होगा, सिमिलरली आपका कॉस बीटा कॉस गामा भी होंगे, कॉस बीटा भी होगा और कॉस गामा भी होगा, और अल्फा तो आ ही गया। चलो एक ये एक और ये, ठीक है। तो आपका यहाँ पर जो कॉस बीटा होगा ठीक है, ये चेंज कर लो बस, खाली ये चेंज कर लो, हो गया काम। ठीक है, ये कितना हो जाएगा कॉस बीटा, और ये कितना हो जाएगा ए वाई, और ये कितना हो जाएगा ए जेड, ये कितना हो जाएगा आपका कॉस गामा। अगर हम इनको स्क्वायरिंग बोथ साइड करके जोड़ देते हैं तो देखो ये कितना मिल जाएगा हमको, cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma. ठीक है, स्क्वायरिंग बोथ साइड करके जोड़ेंगे तो इसका भी स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, यानी कि कितना हो जाएगा A X upon A Y upon A Z. ठीक, और नीचे से क्या होगा, ये सब कट जाएंगे, क्या हो जाएगा नीचे से कट जाएंगे। तो मैं यहाँ पर लेके चलता हूँ cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma, कितना मिलेगा आपको, इसका स्क्वायर करेंगे तो A X square plus A Y square plus A Z square upon, ठीक है, यानी कि देखो जब आप इसका स्क्वायर करेंगे तो ये भी स्क्वायर होगा, ये नीचे से हटेगा, ये स्क्वायर होगा, ये नीचे से सेंटर रूट हटेगा, इस सेम इसी में होगा। ठीक, तो आपको ये कितना मिल जाएगा नीचे A X square plus A Y square plus A Z square, ये हो जाएगा, कट जाएगा। कहने का मतलब है कि अगर हम कोसाइन स्क्वायर को सम करके जोड़ दें तो इसकी हमें कितना आइडेंटिटी मिलती है, उसका हमें मिलता है यूनिट वेक्टर ए, मतलब वन मिल जाता है। क्या मिल जाता है हमको, आंसर कितना मिलता है वन। तो cos square beta plus cos square gamma जब वन है, cos square beta plus cos square gamma जब वन है तो L square plus M square plus N square भी कितना होगा, वन होगा, यानी कि L square plus M square plus N square also one. तो हमको मालूम चलेगा कि cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma is equal to कितना होगा, L square plus M square plus N square, ठीक है, is equal to one. ठीक है साहब, अब आपको एक क्वेश्चन देता है, मान लो एक क्वेश्चन आपको ऐसे है, sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma is equal to आपको दिया है वन। अब आपसे पूछता है कि cos square alpha plus cos square beta, नहीं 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 नहीं, इसका मान पूछेगा, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है कुछ इसी तरीके से। आपको इसका मान निकालना है और आपको दिया हुआ है cos square beta plus cos square gamma is equal to कितना होता है वन। आपको इसका मान निकालना है। तो हम जानते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन होती है sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। कितना होता है, sine square theta plus cos square theta is equal to one. तो sine square alpha plus cos square alpha कितना हो जाएगा वन, कितना हो जाएगा वन हो गया। ठीक है साहब, अब हम क्या करेंगे, ये आइडेंटिटी है, ये हमारी डेफिनेट होती है, हमें इसका मान निकालना है, तो इसको हम ले लें इक्वेशन वन और इसको चेंज करेंगे अब। ठीक है, तो हमारा कितना हो जाएगा यहाँ से cos square alpha is equal to कितना हो जाएगा one minus sine square alpha, कितना हो जाएगा one minus sine square alpha.
ठीक है साहब, इतना हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर चेंज करेंगे, यहाँ पर चेंज करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, one minus sine square alpha plus one minus sine square beta plus one minus sine square gamma, ठीक है। और यहाँ पर ऑलरेडी वन मौजूद था, क्लियर हो गया इतना। तो ये कितना हो जाएगा, one plus one plus one, two कितना हो गया, थ्री हो गया, यानी कि sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma, ठीक है। यानी कि आपने करा क्या है, यहाँ से माइनस और कॉमन लेके चले हैं, ठीक है, माइनस आपने कॉमन ले लिया और वन प्लस वन ऐसे जोड़ा तो ये कितना हो गया, थ्री, कितना हो गया, थ्री, यानी कि ये वन, ये वन और ये जुड़ गए, ठीक है। और ये कितना हो गया हमारा, वन हो गया। तो आपको यहाँ से कितना मिलेगा, जैसी ये माइनस तीन इधर पहुंचेगा तो कितना हो जाएगा, minus sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma is equal to one. Three को आप क्या करेंगे, अब उधर लेके जाएंगे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, वन माइनस थ्री, और वन माइनस थ्री कितना बचेगा आपका, sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma is equal to, यानी कि थ्री इधर आया तो ये कितना हो गया, माइनस का टू, और यहाँ पर माइनस पहले से है तो ये कट गया, तो कितना बचा आपका, sine square alpha plus sine square beta plus sine square gamma is equal to two. ये शायद जेई में पूछा हुआ क्वेश्चन है, अब ये मुझे याद नहीं कि जेई मेन में है या एडवांस में है, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। चलो इतना हो गया। अब जरा देख लेते हैं, फाइंड द यूनिट वेक्टर निकालना है आपको, क्या निकालना है, यूनिट वेक्टर, है ना, पहला क्वेश्चन है, ठीक है साहब। तो यूनिट वेक्टर निकालने के लिए आप क्या करेंगे, देखिए यूनिट वेक्टर कितना होता है, मोड ऑफ वेक्टर, मतलब vector A upon mod of vector A. Mod निकालना है इसका, ठीक है। तो मोड निकालने के लिए हम जानते हैं मोड निकालने का फॉर्मूला कितना होता है, अंडर रूट ए एक्स का स्क्वायर प्लस ए वाई का स्क्वायर प्लस ए जेड का स्क्वायर। क्लियर हो गया, ठीक। मोड हमने निकाल लिया तो कितना हो जाएगा, टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, टू टू जा फोर प्लस थ्री थ्री जा नाइन प्लस फोर, चार चार आठ, आठ और नौ कितना हो गया भैया, सोलह और एक सत्रह, कितना हो गया सत्रह, यानी कि मोड ऑफ वेक्टर आपका कितना आ गया, सत्रह आ गया। और डायरेक्शनल वेक्टर आपका कितना है, two I cap plus three J cap plus two K cap, ठीक है। तो अब हमने क्या कर लिया कि ए कैप जब हम निकालेंगे तो हमें क्या कर देना है, हमको, हमको क्या करना है भैया, हाँ भाई साहब क्या करना है हमको, डायरेक्शन को ऐसे ही लिख देंगे, ऐसे ही लिख देंगे भैया, आप क्या करेंगे, तो ए कैप is equal to कितना हो जाएगा, two I cap plus three J cap plus two K cap, ठीक है, अपॉन अंडर रूट सेवनटीन। तो क्वेश्चन आपको इस तरह से भी दे सकता है, ये आंसर आपका इस तरह से भी होगा, two upon under root seventeen i cap plus three upon under root seventeen j cap plus two upon under root seventeen k cap. ये हो गया आपका आंसर। ठीक, अगला क्वेश्चन क्या है, find the unit vector of A plus B. देखो भैया यहाँ पर ए वेक्टर अलग दिया है, बी वेक्टर अलग दिया है, तो पहले आपको इसका रिजल्टेंट निकालना है, फिर उसके बाद में जो रिजल्टेंट आएगा फिर उसका आपको क्या निकालना है, मैग्नीट्यूड निकालना है, unit vector of A plus B, ये आपको दे रखा है। ठीक है, हो गया। चलो ए प्लस बी निकालो, मान लो ए प्लस बी कोई आएगा आपका C D X Y Z, जो चाहे वो ले लो। ठीक है, तो आप क्या निकालना है, वेक्टर सी निकालना है। ठीक है, ए प्लस में बी जोड़ेंगे तो ये टू में ये तीन जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा, five i cap, minus j में ये जो टू जे जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा, माइनस थ्री जे, के में के जुड़ेगा तो कितना हो गया, तीन में से दो घटेंगे तो कितना बचेगा भैया, तीन में से दो तो एक बचेगा, प्लस का के कैप। ये आ गया आपका सी। अब आपको क्या निकालना है, इसका मैग्नीट्यूड निकालना है। तो मैग्नीट्यूड निकालने के लिए आप क्या करेंगे, सी एक्स का स्क्वायर प्लस सी वाई का स्क्वायर प्लस सी जेड का स्क्वायर लगा देंगे। तो जैसे ही लगाया तेल तौलिया साबुन लगवा के पाँच का स्क्वायर प्लस माइनस तीन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, कितना हो गया, पच्चीस प्लस नौ प्लस एक, दस नौ पच्चीस, नौ और एक दस, दस पच्चीस पैंतीस, कितना हो गया, अंडर रूट थर्टी फाइव, कितना हो गया, अंडर रूट थर्टी फाइव। अब आपको क्या निकालना है, यूनिट वेक्टर सी निकालना है। क्या निकालना है, यूनिट वेक्टर सी। तो C vector upon mod of vector C हो जाएगा भैया, क्या हो जाएगा, मोड ऑफ वेक्टर सी साहब, mod of vector C, C J आया है आपका, क्या आया है, सी ये आया है, सी ये आया है रिजल्टेंट। तो सी कैप जब आप निकालेंगे तो फाइव अपॉन अंडर रूट कितना आया, चाहे तो सात पंजे पैंतीस करने तो कोई फ़ायदा भी नहीं होगा। ठीक है साहब, तो हम ऐसे ही रहने देंगे, under root thirty five i cap, ठीक है साहब, प्लस माइनस थ्री कितना, minus three upon under root पैंतीस j cap plus k plus k cap upon under root thirty five, आ गया आपका सी। कोई और question, draw the X and Y component of a given figure. ओम फो धर सी काट गई। ठीक है साहब, देखो थर्टी डिग्री पे ले जा रहे हैं, ठीक है साहब, आपको एक्स वाई कंपोनेंट दिखाने हैं, अब डायरेक्शन तो दी नहीं है, ठीक है, डायरेक्शन तो दी नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इसके भी चार निकालेंगे और इसके देखेंगे, इस पर डायरेक्शन दे दी है, तो पहले इसको कर लेते हैं, पहले इसको कर लेते हैं। ठीक है, देखिए ये किस तरफ आ रहा है, नीचे की तरफ आ रहा है, तो वेलोसिटी की डायरेक्शन इसकी किधर होगी, चलो ये इस तरफ जाएगा, नीचे की तरफ आ रहा है ना, डायरेक्शन इसकी ये है, तो कौन से प्लेन में चला गया जी, ये स्पाइस जेट में चला गया, ऐसे आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर एक्स नेगेटिव है, वाई नेगेटिव है, ठीक है। कंपोनेंट में हमें तोड़ना है। अगर हम इसके वेट के कंपोनेंट में तोड़ना चाहें तो वेट के कंपोनेंट में तोड़ लें, क्योंकि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कहाँ होता है, नीचे लगता है, तो वेट इसका कहाँ होगा, नीचे होगा। कहाँ होगा वेट इसका जी, नीचे लगेगा, तो वेट एम जी हो जाएगा नीचे की तरफ, ठीक है साहब। एक इसका क्या होगा, ये हॉरिजॉन्टल हो गया, एक परपेंडिकुलर होगा, ठीक है साहब। जब ये थीटा है तो इसको शिफ्ट कर लो नीचे। अब हम क्या करेंगे, इस वाले को शिफ्ट कर लेंगे, तो एंगल हमारा कहाँ मिल गया, एंगल हमारा यहाँ मिल गया, थर्टी डिग्री हो गया, ठीक है साहब। तो किस एंगल पे जा रहे हैं भैया जी भाई साहब हमारे, तो हमारे जो भाई साहब हैं वो इस तरह से जा रहे हैं। ये तो कंडीशन थी, यहाँ से ये थर्टी थे, यहाँ पर इनके वेक्टर शिफ्ट करे गए, तो ये हमारा क्या हो गया, यानी कि वेट ऑफ एक्स हो गया, और ये क्या हो गया हमारा वेट ऑफ वाई हो गया। चलो हाँ क्या हुआ जी, ठीक है साहब, हो गया वेक्टर शिफ्ट हो गया, यानी कि अगर उसको लें तो ये कंपोनेंट इसका ये हो जाएगा और ये हो जाएगा, ठीक है साहब। चलो तो अब हम जब इसको तोड़ेंगे तो कितना हो गया वेट हमारा, यानी कि W X I cap plus W Y J cap. X से कितना है भैया, एक्स से हमारा डब्लू जो है कितना है, थर्टी डिग्री पर आ रहा है, कितने पर, थर्टी डिग्री पर, तो यहाँ कितना लगाएंगे, कॉस थर्टी प्लस कितना होगा, डब्लू साइन थर्टी। अब देख लो कौन सा पॉजिटिव है कौन सा नेगेटिव है, दोनों ही नेगेटिव है, दोनों ही नेगेटिव है, नहीं एक नेगेटिव, हाँ दोनों नेगेटिव है, तो ठीक है माइनस इधर लेके चलिए इसका, डब्लू को कॉमन ले लो, कॉस थर्टी की वैल्यू लगा लो, तो कॉस थर्टी कितना होता है, कॉस थर्टी होता है under root three upon two, कितना होता है under root three upon two, और ये कितना होता है डब्लू साइन तीस, साइन तीस की वैल्यू कितनी होती है, साइन तीस की वैल्यू होती है हमारी वन अपॉन टू, तो कितना हो गया वन अपॉन टू हो गया, क्लियर हो गया। चलो अब इसी तरीके से मान लो ये इस तरह से जा रहा है, ठीक है, यहाँ से, तो ये बेस से कितना एंगल बना रहा है थर्टी डिग्री, वेक्टर शिफ्ट करा तो ये कितना हो गया, ये हमारा हो गया वाई कैप, और ये हमारा कितना हो गया एक्स वाला हो गया, ठीक है। तो हमें इसके कंपोनेंट तोड़ने थे, ठीक है, तो हमने तोड़ लिए, तो डब्लू इक्वल टू कितना हो जाएगा, डब्लू एक्स, ठीक है, I cap plus W Y J cap. W X कितना होता है, डब्लू, ठीक है, cos thirty I cap plus W sine thirty J cap. W ऐसी रहने दिया हमने। कॉस थर्टी कितना है हमारा, cos thirty, cos thirty, cos thirty, ठीक है, कितना लगाया अभी under root three upon two, और ये कितना हो गया वन अपॉन टू, ठीक है, ये हो गया हमारे वेट के कंपोनेंट टूट गए, ठीक है। तो चाहे अगर हम साइन थीटा में तोड़ दें या कॉस थीटा में तोड़ दें, क्लियर हो गया। चलो कोई और क्वेश्चन है? नहीं है, तो फिर चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जो होगी हमारी मोशन इन अ प्लेन की, ठीक है। चलो।